Hello everyone, welcome to my channel. My name is Sarthak and कल मैंने सॉल्व करा था सेक्शनल मॉक ibpsclerk का, जो कि क्वांट का था फर्स्ट नंबर, एंड आज मैं करूँगा सेकंड नंबर का सेक्शनल मॉक। ठीक है, ये है क्वांट का ibpsclerk। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, कल के जो परसेंटाइल था वो 90 से ऊपर था एंड जो मार्क्स थे वो 23 कुछ समथिंग थे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। दिस इज़ द, ठीक है, इसको छोड़ा, स्किप करा, स्किप करा, स्किप करा। अच्छा जी, टू डाइज और twelve with probability of it is some divisible by five, divisible by five तो एक और चार होता है, दो के साथ तीन होता है और कुछ नहीं होता है, तीन के साथ दो होता है और तीन के साथ होता नहीं, चार के साथ दो, चार के साथ एक हो जाता है, फिर चार और छः हो जाता है, चार और छः भी होता है, पाँच और पाँच भी होता है, फिर पाँच के साथ ज़ीरो नहीं होता, सिर्फ पाँच पाँच होता है, फिर छः के साथ सिर्फ चार होता है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बाय छत्तीस, सात बाय छत्तीस ऑप्शन में है। <clears throat> डिविजिबल बाय फाइव एग्जैक्टली। अच्छा, पाँच से एग्जैक्टली कट जाए ना, तो ये कितना है, नन ऑफ दीज होना चाहिए। देख लेते हैं फिर से, एक दो तीन चार पाँच छः सात, कोई और तो नहीं बच रहा, एक और पाँच यहाँ से, दो और पाँच और कोई होता है, आ, दो और पाँच नहीं, आगे तीन और छः भी नहीं होता है, तीन और छः तो नौ होता है, चार और एक ही हो गया, चार और छः हो गया, पाँच और पाँच हो गया, छः और एक हो गया, तो सात बाई छत्तीस ही है इसका तो आंसर, और कुछ नहीं होगा, एग्जैक्टली बाय पाँच। ठीक है, तो इसमें नन ऑफ दीज बनना चाहिए। नेक्स्ट आगे क्या लिखा हुआ है, ये नंबर थ्री, सॉरी ये डी आई है, इसको करते हैं। इसमें क्या लिखा है, number of the C C T Vs दिया हुआ है और विदाउट सी सी टी वीज़ दिया हुआ है। ठीक है, तो इसमें क्या लिखा हुआ है, difference between the number of total number of shops in city E N. ठीक है, अगर मैं बात करूँ सी की सिटी की, तो सी में मेरे को क्या दिख रहा है, सबसे पहले ये 400 है, 400 ये 20 हो गया, 420 हो गया, प्लस नीचे कितना है 200, ये हो गया टोटल कितना, 620, ये हो गया सी का। ठीक है, अब ई की बात करते हैं तो ई में कितनी शॉप्स हैं, ई में बात कर लेते हैं। ये क्या कौन सी वाली शॉप्स थी, ये ब्लू वाली थी सी सी टी वी, और जो रेड वाली थी वो थी विदाउट। ठीक है, और सी में कितना है टोटल, सी में जो ब्लू वाला है दैट इज़ थ्री एटी, थ्री एटी, और जो ये है ये है 600, ये हो जाएगा ज़ीरो आठ और ये हो जाएगा 9। ठीक है, दोनों का डिफरेंस चाहिए, ज़ीरो हो गया, आठ में से एक गया, छः गया, तीन, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ ऑप्शन में है। ठीक है, आगे क्या लिखा हुआ था, ratio of the number of the C C T V of A. A का सी सी टी वी अगर मैं यहाँ बोलूँ तो C C T V of A blue वाला कितना दिख रहा है, 480 दिख रहा है, जैसे 480। ठीक है, और जो लाल वाला दिख रहा है वो कितना दिख रहा है, 280 दिख रहा है। ठीक है, आगे क्या बोला है, सी का विदाउट सी सी टी वी, तो सी का विदाउट सी सी टी वी है, ए का हो गया 480 डिवाइडेड बाय 200 हो गया, ज़ीरो हो गया, ये फोर वन जा फोर, फोर टू जा फोर, फाइव जा हो गया बारह और पाँच ऑप्शन में है क्या, नहीं, इसमें क्या हो गया? विदाउट सीसीटीवी बोला था तो विदाउट सीसीटीवी 200 हो गया। CCTV of A CCTV of A ठीक है, जो कि 480 है एंड 280 हो गया 200 हो गया इसका सी का। तो 480 बाय दो सौ ज़ीरो हो गया ट्वेल्व होता है फोर से जाएगा पाँच बार। तो ये बारह रेशियो पाँच की नहीं आ रहा है। Ratio shops with CCTV in A ठीक है, जो कि सीसीटीवी इन ए हो गया। Shops without CCTV in C C की विदाउट सीसीटीवी तो 200 है यार। तो ये ऑप्शन नन ऑफ़ these हो रहा है, ठीक है। The number of the shops CCTV in E E में कितना है सीसीटीवी वाले without 600 is what percentage of the number of the shops in CCTV in B तो बी में क्या है भाई? बी में लिखा हुआ है यहाँ पे ब्लू लाइन जो है वो 300 है। तो 300 का हो जाएगा, ये सीधा दो से कटेगा 200 परसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे क्या लिखा हुआ है? Average number of the CCTV in B C D तो डी का भी यहाँ पर लिख लेते हैं। डी का जितना मुझे मैं देख पा रहा हूँ ये 640 है, ठीक है? और सी विदाउट सीसीटीवी पूछा था तो विदाउट सीसीटीवी वाला कितना हो गया? 240 हो गया। और बी में कितना था? बी में था ये 460 460 तो इन दोनों का ज़ीरो ज़ीरो एक सात सौ हो गया। सी का कितना है? दो सौ। नौ सौ को डिवाइड करेंगे तीन से तीन सौ आ गया। If the ratio of the total number of the shops in city E to F is four ratio five C में छः सौ बीस था, छः सौ बीस का चार करेंगे, ठीक है? टोटल नंबर ऑफ़ शॉप्स तो चार से कटेगा ये पंद्रह बार, पंद्रह और ये कटेगा चार। इंटू पाँच हो जाएगा आ, ये टोटल हो जाएगा। And the C C T V in F is twenty percent more than that of B B का तीन सौ है, इसको पाँच से करेंगे छः से कर देंगे सिक्सटी तीन सौ साठ हो जाएगा। पाँच का बीस हो जाएगा, पच्चीस सत्ताईस हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, सात हो जाएगा। तीन सौ साठ माइनस कर देंगे, ज़ीरो हो जाएगा, एक हो जाएगा, चार चार सौ दस ऑप्शन में है, चार सौ दस ऑप्शन में नहीं है। Then the number of the shops without C C T V is नहीं हो रहा है ये, ठीक है। सी का कितना था? छः सौ बीस था, उसको मैंने अगेन छः सौ चार से कर दिया, ये पाँच हो गया। उसके बाद ट्वेंटी परसेंट था ज़्यादा, बी से ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा था तो बी में कितना था? बी में था सीसीटीवी वाला तीन सौ था, इसको पाँच से करा तो छः हो गया, that is sixty, ये थ्री सिक्सटी हो गया। चार से करेंगे फोर वन जा फोर ट्वेंटी टू, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या हो गया? फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो गया, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सेवन हो गया, फाइव वन ज़ा फाइव हो गया, सेवन सेवेंटी फाइव हो रहा है, ठीक है। कुछ ना कुछ मिस्टेक है। उसके बाद क्या है, इसको करते हैं, इसमें क्या लिखा है, ये बारह और ये हो गया कितना, अगर इसको मैं बोलूँ चौबीस और ये होता है, नहीं हो रहा है, ठीक है। अट्ठारह अट्ठे मेरे को दिख रहा है यहाँ पे, दोनों पॉजिटिव हो गया, ये एक पॉजिटिव होगा एक नेगेटिव होगा, ये फोर एट जा थर्टी टू होता है, एट फोर जा थर्टी टू, इसको देखा ये बड़ा ये बड़ा, इसको देखा ये, इसको देखा ये, x greater than equal to, ठीक है। जो जो होते जा रहा है उसको डायरेक्ट करते जाना है। ये दोनों प्लस हो गए, उसके बाद क्या है यहाँ पर दस और छः हो गए, फिर से प्लस हो जाएंगे, ये बड़ा ये बड़ा, इसको देखा ये इक्वल टू, ये देखा ये बड़ा, आंसर हो जाएगा सी एंड डी। नेक्स्ट इसमें क्या लिखा है? यहाँ लिखा है वन नाइन्टी फाइव तो वन नाइन्टी फाइव क्या होता है? पंद्रह इंटू तेरह होता है। तेरह वन सिक्सटी नाइन ठीक है, यही होता है। उसके बाद क्या हो गया, दोनों पॉजिटिव हो गए, यहाँ पर ये प्लस का चौदह हो गया, माइनस का चौदह हो गया, इसको देखा ये बड़ा, इसको देखा ये बड़ा, इसको देखा ये बड़ा। आंसर हो गया सी एंड डी। नेक्स्ट, ठीक है, आगे क्या है यहाँ पे, ये है सत्ताईस और दो फिफ्टी फोर, ठीक, सिक्स नाइन जो फिफ्टी फोर हो गया, दोनों पॉजिटिव हो गए, पाँच से करेंगे तीस हो जाएगा, पाँच से करेंगे पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर करेंगे एक सौ तीस, तो तेरह और दस होता है, यहाँ दो से करेंगे छब्बीस हो गया, दो से करेंगे बीस हो गया, दोनों पॉजिटिव हो गया। इसको देखा ये बड़ा, इसको देखा ये बड़ा, इसको x greater than equal to, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, यहाँ पे एट्टी फोर लिखा हुआ, ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर होता है, दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे। ये होता है टू नाइन जा वन, दो होता है तेरह और सात, चौदह और सत्रह, चौदह और सत्रह हो गया, दोनों पॉजिटिव हो गया। इसको देखा ये, इसको देखा ये, इसको देखा ये, y greater than equal to, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, one forty four, this is one forty four divided by six, ये कितना होता है छत्तीस, सॉरी चौबीस होता है, चौबीस छक्के वन फोर्टी फोर होता है, प्लस एक सौ दस हो गया, एक सौ दस प्लस ये वन थर्टी फोर हो गया, डिवाइडेड बाई टू हो गया, ये होता है टू सिक्स ज़ा टू सेवन ज़ा फोर्टीन, सिक्सटी सेवन ऑप्शन में है, सिक्सटी सेवन ऑप्शन में है। नेक्स्ट क्या है, ये अस्सी हो गया डिवाइडेड बाय चार हो गया, कितना हो गया ये बीस हो गया, बीस को डिवाइडेड बाय दो से कर दिया, फिर से दस हो गया, दस इंटू आठ कितना होता है अस्सी के अप्रॉक्स आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट छः सौ चालीस हो गया डिवाइडेड बाय आठ करेंगे चार हो गया, चार से करेंगे सोलह हो गया, एक सौ साठ हो गया, प्लस अस्सी, अस्सी इंटू छः, अस्सी इंटू पाँच तो चार सौ होता है, और उसका आधा भी करना पड़ेगा चार सौ, तो चार सौ चालीस और ये छः सौ हो जाएगा। छः सौ ऑप्शन में है नहीं है, छः सौ ऑप्शन में। फिर से देखते हैं क्या लिखा हुआ, छः सौ चालीस लिखा हुआ डिवाइडेड बाय चार लिखा हुआ, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा फोर वन जा फोर, ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर होता है, ज़ीरो हो गया एक सौ साठ प्लस अस्सी लिखा हुआ, अस्सी इंटू पाँच कितना होता है चार सौ होता है, इसका दो आधा कर देंगे चालीस हो जाएगा, चार सौ चालीस प्लस एक सौ साठ है ज़ीरो ज़ीरो एक छः सौ, छः सौ ऑप्शन में नहीं है यार, अभी स्किप करते हैं। देन उसके बाद क्या आएगा आगे, ये लिखा हुआ है छत्तीस का स्क्वायर, छत्तीस का स्क्वायर क्या होता है वन टू नाइन सिक्स होता है, माइनस ये पच्चीस का स्क्वायर लिखा हुआ तो सिक्स सेवेंटी फाइव माइनस करना पड़ेगा, सिक्स ट्वेंटी फाइव हो गया, एक हो गया, नाइन से दो गया, सात हो गया, सिक्स सेवेंटी वन हो गया, चार सौ प्लस कर दो यहाँ पर, एक हो गया, सात हो गया, one zero eight nine, one zero eight nine के करीबन तो वन ज़ीरो सेवन वन, ये कितना हो जाएगा माइनस हो जाएगा, सिक्स सेवेंटी वन माइनस चार सौ is two seventy one, two seventy one भी ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, टू सेवेंटी वन भी ऑप्शन नहीं है, इसको स्किप करेंगे। देन ये क्या है, इसको नाइन ले लेते हैं, नाइन इंटू नाइन नाइन्टी हो गया, ठीक है, डिवाइडेड बाई ये ग्यारह हो गया, नब्बे से कट गया, ये नब्बे हो गया, ये चार इंटू तीन सौ तीस हो गया, ज़ीरो बारह बारह तेरह, तेरह सौ नब्बे चार, sorry one four one zero, one four one zero, फोर इंटू दो दो सौ साठ। फॉल्ट निकल गया, तीन सौ तीस, नब्बे हो गया, चार इंटू तीन सौ तीस लिखा है, डिवाइडेड बाय तीन लिखा है, एक सौ दस, चार सौ चालीस हो गया, चार सौ चालीस प्लस नब्बे इस पाँच सौ तीस। नेक्स्ट क्या लिखा है ये, फिर से ये हो गया, ठीक है। इसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है the number of the smart watches sold in October, October है नहीं, is eighty five percent more than that of June. June का कहाँ पर है, लाल वाला, पंद्रह परसेंट, तीन बाई बीस ऑफ किसका, तीन बाई तीस ऑफ पच्चीस सौ का, ज़ीरो हो गया, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, ये कितना होता है, एक सौ पच्चीस हो जाता है, एक सौ पच्चीस इंटू तीन, तीन सौ पचहत्तर हो गया। ये हो गया किसका, जून का। ये किसका है, अक्टूबर का बोल रहा है पचासी ज़्यादा, इसमें पाँच जोड़ दो, ये कितना हो जाएगा, अस्सी, अस्सी अस्सी हो जाएगा, चार सौ साठ, चार सौ साठ हो गया। And the number of the watches in April is चार सौ बीस, अप्रैल में जो है वो चार सौ बीस है, ठीक है। Difference between the smart watches और अप्रैल ये चालीस आ जाएगा, चालीस ऑप्शन में है। नेक्स्ट आगे क्या आएगा, out of the total number of the smart watches sold in July and August, forty percent and fifty percent are Apple, find the Apple smart watches in, ठीक है। तो इसमें क्या बोला इसने, जुलाई बोला, जुलाई का कितना है यहाँ पे, जुलाई का ग्रीन है, अट्ठारह इंटू पच्चीस करना पड़ेगा, अट्ठारह इंटू पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस ये नब्बे हो गया, अट्ठारह इंटू दो छत्तीस हो गया, पैंतालीस हो गया, चार सौ पचास हो गया। फिर यहाँ पर बात कर रहा था अगस्त की, अगस्त का क्या है, पर्पल है, थर्टी परसेंट, तीन बाय दस कर देंगे, ज़ीरो हो जाएगा, साढ़े सात सौ हो जाएगा, ठीक है। इसमें बोला इसका फोर्टी परसेंट है तो नब्बे हो जाएगा, नब्बे का दो एक सौ अस्सी हो गया यहाँ पे, और इसका कितना है पचास परसेंट, इसका पचास परसेंट होता है तीन सौ पचहत्तर, पाँच हो गया, पाँच हो गया, एक, पाँच सौ पचपन, पाँच सौ पचपन ऑप्शन में है, ठीक है। The ratio of the number of the smart watches sold June and July is, June and July का कितना आ रहा है, ये फाइव थ्री जो होता है, सॉरी थ्री फाइव जो होता है, थ्री सिक्स जो होता है, फाइव रेशियो सिक्स, ये डायरेक्ट हो सकता था देखते साथ, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ था, number of the smart watches sold in August, अगस्त का भी निकाला था साढ़े सात सौ, is what percent more or less than the number of the smart watches in May, May का कितना लिखा हुआ ट्वेंटी परसेंट, एक बाय पाँच होता है पाँच सौ, तो ढाई सौ पॉइंट पाँच, पचास परसेंट ज़्यादा, ठीक है। आगे क्या है, the difference between the number of the smart watches sold in June and September is, June का ये निकाला हुआ है और सितंबर का कितना है सत्रह, तो ये पच्चीस इंटू सत्रह करना पड़ेगा, सत्रह ये सत्रह पंजे कितना होता है पचासी, ये चौंतीस हो गया, चौंतीस में ये फोर्टी टू जोड़ दिया, फोर ट्वेंटी फाइव, और इसमें कितना अंतर है पचास का अंतर है, ठीक है पचास का अंतर है। नेक्स्ट क्या है, नंबर सीरीज़ है, नंबर सीरीज़ में क्या लिखा हुआ है, फोर्टी फाइव का सिक्सटी, ये ट्वेंटी प्लस करना पड़ेगा, ठीक है। आगे क्या हो गया, यहाँ पर अगर सत्तर होता तो नाइनटीन होता, नाइनटीन प्लस पाँच, नाइनटीन प्लस पाँच इस चौबीस, इसमें अगर मैं देखूँ अट्ठारह प्लस ग्यारह, अट्ठारह प्लस ग्यारह इज़ ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो ये चांसेस हैं चार, ये पाँच हो गया, ये छः हो जाएगा, ये पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। ये पैंतीस प्लस करेंगे, बिल्कुल पैंतीस प्लस करेंगे, यहाँ पर सात करेंगे तो ये हो जाएगा forty two, one fifty three plus forty two is पाँच, one ninety five, one ninety five option में है, ठीक है। आगे क्या है, कम ऑन यार। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है? नेक्स्ट लिखा हुआ है चार सौ। चार सौ में मैंने क्या कर दिया? ये सौ प्लस कर दिया, ठीक है? हंड्रेड प्लस कर दिया। यहाँ पर मेरे को क्या दिख रहा है? एटी नाइन प्लस कर दिया। फिर यहाँ पर सिक्सटी फाइव और ग्यारह होता है, जिसको सेवेंटी सिक्स बोलते हैं। सिक्सटी फाइव प्लस ग्यारह, ठीक है? सेवेंटी सिक्स हो गया। यहाँ पर कितना लिखा हुआ है? ये पैंतीस हो गया और छब्बीस हो गया। एक और एक, यहाँ पर सिक्सटी वन हो गया, ठीक है? यहाँ पर मैंने ग्यारह माइनस करा, यहाँ पर मैंने देखो नौ से ये तीन गया, एक तेरह गया। यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ये पंद्रह गया, ठीक है? ये पंद्रह गया, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, यहाँ से सत्रह जाना चाहिए। ग्यारह जाएगा तो बीस जाएगा, छः जाना चाहिए तो फोर्टी सिक्स जाना चाहिए। अब सेवन ट्वेंटी सिक्स में फोर्टी सिक्स अगर मैं प्लस करूँगा, seven twenty six, forty six तो ये बारह हो जाएगा, एक हो जाएगा, आठ, सेवन एटी टू। कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। ग्यारह में से सात गया, चार, ये पाँच गया, एक गया, फोर्टी फोर। तो seven twenty six plus forty four है ज़ीरो, एक, सात, सेवन सेवेंटी ऑप्शन में है, सेवन सेवेंटी एस, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ है? अट्ठारह लिखा हुआ है। अट्ठारह इंटू छत्तीस इंटू दो हो गया, डिवाइडेड बाय तीन कर दिया, इंटू दो हो गया, डिवाइडेड बाय तीन कर दिया, इंटू दो हो गया, सोलह ऑप्शन, सोलह ऑप्शन में आना चाहिए, ठीक है। दो सौ चालीस प्लस का साठ कर दिया, प्लस का अस्सी कर दिया, ये सौ कर दिया, फिर एक सौ बीस हो रहा है, फिर यहाँ पर एक सौ चालीस हो रहा है, एक सौ चालीस करेंगे, सात सौ चालीस ऑप्शन में है। नेक्स्ट दस का लिखा हुआ है एक सौ पैंतीस, अगर मैं दस करता हूँ तो यहाँ पर क्या हो रहा है? दो सौ चौबीस हो रहा है, ठीक है, दो सौ पच्चीस हो रहा है, दो सौ पच्चीस पंद्रह का होता है, ठीक है। यहाँ पर कितना आ रहा है? एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंतीस, पैंसठ प्लस ये छः हो गया, वन नाइन्टी सिक्स, ये पंद्रह का है, ये चौदह का है, आगे तेरह का होगा, फिर इसमें बारह का होगा, अब ग्यारह का करना है। Seven forty four plus one twenty one is पाँच छः आठ सौ पैंसठ, आठ सौ पैंसठ ये रहा, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ था? The ratio of the present ages of A and B is seven ratio ten, seven ratio ten हो गया। Age of A sixteen years after is two years, ठीक है। Age of A after sixteen year plus कर देंगे, ये जो होगी दो कम होगी, plus equal to the B की एज टेन ईयर्स, ठीक है, टेन एक्स प्लस सिक्स हो जाएगा। इसमें करा इसको ये थ्री एक्स हो गया, यहाँ पर ये छः माइनस होगा, दस और बारह हो जाएगा, एक्स की वैल्यू होगी चार। सम ऑफ द ए और बी, ये सत्रह हो गया, सत्रह इंटू चार अड़सठ होता है बिफोर एट ईयर्स, तो आठ माइनस कर देंगे, साठ ऑप्शन में है क्या, ठीक है। आगे क्या करना था, time taken by the boat to cover one eighty kilometre downstream is equal to the time taken by one forty four kilometre of upstream, speed of the current is six kilometre, ठीक है। बोट निकालना है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स प्लस सिक्स हो जाता है, यहाँ पर एक्स माइनस सिक्स हो जाएगा, इक्वल टू ये हो जाएगा। यहाँ पर कितना होता है, बारह पंद्रह होता है, यहाँ पर सीधा बारह बारह से ज़्यादा है, तो ये पंद्रह एक्स हो गया, माइनस नब्बे हो गया, इक्वल टू बारह एक्स हो गया, प्लस सेवेंटी टू हो गया, एक्स ये जाएगा थ्री एक्स हो गया, नब्बे दे दिया, वन सिक्सटी टू, एक्स की वैल्यू ये पाँच हो गई, थ्री फाइव से फिफ्टीन, थ्री फोर से ट्वेल्व होगी, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर क्या है, एक्स की वैल्यू कुछ गलत है क्या, टाइम टेकन बाय, ठीक है, जब बेसिकली जब टाइम इक्वल होता है, उसको रे-, रेशियो से भी कर सकता था। जब टाइम इक्वल होता है तो स्पीड और ये दोनों इक्वल हो जाते हैं। ज़ीरो से गया ट्वेल्व फिफ्टीन जो होता है, ट्वेल्व ट्वेल्व जो होता है, थ्री फाइव से फिफ्टीन, थ्री फोर जो होता है, ठीक है। ये हो गया किसका रेशियो, ये डिस्टेंस का, तो स्पीड का रेशियो भी सेम है, ठीक है, स्पीड का रेशियो भी सेम है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस होता है वही वाई स्ट्रीम होता है जो कि छः है। इनमें एक का डिफरेंस छः हो गया तो डाउन स्ट्रीम का कितना हो गया, ये थर्टी हो गया, इसका ट्वेंटी फोर हो गया, दोनों को जोड़ा कितना हो गया fifty four, fifty four divided by two is twenty seven, twenty seven option में है, कुछ ना कुछ तो गलत हो गया है। एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाय करंट की speed x plus six equal to how much, one forty four divided by x minus six, that is upstream. Upstream नहीं है, अपस्ट्रीम नहीं है, that is x, this is पंद्रह, this is बारह, this is पाँच, दिस इज चार, mistake. Five x equal to यहाँ पर कितना हो गया four x plus twenty four, x की वैल्यू ही चौबीस आ गई। ऐसा ही होता है एग्ज़ाम में, ठीक है, आप गलत चीज़ें पढ़ लेते हैं फिर उसी को सॉल्व करते हैं। ए के लिए लिखा हुआ बीस काम करता है, बी के लिए लिखा हुआ चौबीस करता है, A plus B plus C तीनों का दे दिया जो कि लिखा हुआ आठ। यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ एक सौ बीस होता है, इसको करा छः से, इसको करा पाँच से, इसको करा पंद्रह अट्ठे, ठीक है, तो ये छः पाँच ग्यारह हो गया, सी की वैल्यू चार होगी। Total wages offer to A B C together, अच्छा तो छः पाँच चार का रेशियो हो गया, ऑब्टेन कितनी करी भाई तीन हज़ार हो गया, ये ग्यारह हो गया, पंद्रह का दो हो गया, बारह सौ आएगा, बारह सौ हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट आगे क्या लिखा हुआ है, ए एन बी एंटर्ड करे चार रेशियो पाँच के लिए आफ्टर एक्स मंथ्स, और इसने लगाया एक्स माइनस फोर के लिए, तो ये फोर एक्स हो गया, ये फाइव एक्स माइनस ट्वेंटी हो गया, जो उनका रेशियो बना that is six ratio five, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये फाइव का टेन एक्स हो गया, ये फिफ्टीन एक्स हो गया, माइनस सिक्सटी हो गया। फाइव एक्स की जो वैल्यू हो रही है वो कितनी आ रही है, <clears throat> ये पाँच हो गया, ये साठ हो गया, एक्स की वैल्यू बारह आ रही है, तो उसने पूछा क्या है, टाइम पीरियड रेशियो चाहिए मेरे को, ठीक है, ये बारह हो गया, ये आठ हो गया, ये तीन और दो होता है, तीन रेशियो दो ऑप्शन में है, ठीक है। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, the area of the rectangle is square. अच्छा जो एरिया है वो टू रेशियो थ्री है, ये किसका है रेक्टेंगल का, ये किसका है स्क्वायर का। The side of the square and the length is equal to the, अच्छा दोनों की इक्वल है, जो लेंथ है इज इक्वल टू ए है, ठीक है। And the perimeter of the rectangle is, uh, how much, sixty, ठीक है। लेंथ अगर इसकी सिक्सटी है तो अगर मैंने सिक्सटी मान लिया इसको तो ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी माइनस एल हो जाएगा ब्रेथ, ठीक है। और ये क्या है <clears throat> एरिया, पेरीमीटर दे रखा है, तो sixty minus sixty minus L equal to sixty हो गया। पेरीमीटर चाहिए स्क्वायर का, ठीक है, इसको कर लेते हैं। ये सिक्सटी रखा है यहाँ पर, सिक्सटी माइनस एल हो गया, ये रेक्टेंगल है, एरिया कितना हो जाएगा, area is equal to L ही बोला था, इक्वल टू कितना हो जाएगा टू बाई थ्री हो गया, दो से कटेगा ये तीस, दो से कटेगा ये तीस, ये ऊपर जाएगा नाइन्टी हो जाएगा, ये हो जाएगा ninety six fifty four hundred हो जाएगा, माइनस ये नाइन्टी एल हो जाएगा, इक्वल टू ये एल हो जाएगा, equal to ninety one fifty four. नहीं, कुछ गलत है, इसको स्किप कर देंगे। ठीक है, अभी एक एक मिनट बचा है, कुछ क्वेश्चन छोड़े हुए हैं। ठीक है, इसमें क्या बोल रहा है, इसमें पहले जो छूटे हुए थे ना उसको कर लेते हैं, जो इजी क्वेश्चंस थे। एक ये इजी क्वेश्चन था बट हुआ नहीं। इसमें क्या लिखा हुआ है, छत्तीस लिखा हुआ है। छत्तीस का अगर मैं तो बोलूँ तो ये कितना होता है, वन टू नाइन सिक्स होता है, एक वन थ्री सिक्स नाइन भी होता है। माइनस करूँगा इसको छब्बीस कर दूँगा तो सिक्स सेवेंटी सिक्स माइनस हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। सोलह में से सात जाना चाहिए, नौ आना चाहिए, बारह में से छः जाएगा, six ninety three. Six ninety three यहाँ टोटल आ गया। अब ये चार सौ माइनस करना है, ये तीन आएगा, नौ आएगा, दो आएगा, टू नाइन्टी थ्री। तो टू नाइन्टी थ्री के अप्रॉक्स कुछ है, मिल ही नहीं रहा है वो आंसर मेरे को। ठीक है, अब ये क्या लिखा हुआ था, circumference of a semi circle is इतना। सेमी सर्कल का formula, circumference of a semi circle is this and this. ठीक है, ठीक है, the length of the rectangle is twice the radius of the semi circle. ये होता है pi r plus r, pi r plus r, r common हो गया, twenty two upon seven plus one हो गया, इक्वल टू कितना है, सेवेंटी टू हो गया। आर की वैल्यू कहीं गिवन है, area of the rectangle is नहीं हो पाएगा। ठीक है, इतना ही हो पाएगा, इसको सबमिट ही कर देते हैं। ट्वेंटी एट अटैम्प्ट करें, देखते हैं कितने सही है। ठीक है, नंबर सीरीज़ इजी था, कुछ क्वेश्चन डायरेक्टली हो गए थे, कुछ क्वेश्चन में गलत पॉइंट लग रहा था। जैसे आपको ये पता ये वाला, ये अपस्ट्रीम मान के चल रहा था मैं, जबकि अपस्ट्रीम नहीं था। ठीक है, ट्वेंटी एट अटैम्प्ट करे थे, आ, कितने सही गए, दो गलत गए। ठीक है, चेक करते हैं कौन कौन से गलत करें। अभी भी क्वेश्चनों की थोड़ी प्रैक्टिस और करनी बाकी है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ मैं बीच बीच में थोड़ा अटक रहा हूँ क्वेश्चंस में। एक तो ये गलत हो गया, ये आ, क्या बोलते हैं इसको, अच्छा सीसीटीवी वाले में ये नंबर, इसको तो मैंने निकाला था। चेक करते हैं कि गलती कहाँ हुई। यहाँ क्या लिखा हुआ है, इन्होंने इन्होंने क्या निकाला है, सी की बात कर रहे हैं तो 440, ओके ये 440 है, मैंने 480 लिखा है। ठीक है, तो ये चीज़ गलत है। ठीक है, आगे क्या है ये वाला, ये इन्होंने ना देखो जैसे अप्रोक्सीमेशन में होता है ना कि six thirty nine point eight five देते हैं, तो इसको हम 640 ले लेते हैं। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर बहुत जैसे ये फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स दे दिया, अब इसको मैं क्या ज़्यादा लूँगा तो वो थोड़ा फ़र्क डाल देगा। ठीक है, अगर ये होता फाइव पॉइंट नाइन एट तो इसको छः लेने में कोई दिक्कत नहीं थी, बट वो पॉइंट फाइव भी हमें ध्यान में रखना पड़ता है इसमें। ठीक है, तो इसमें बस यही चीज़ थी। और ये वाला क्वेश्चन I don't know ये क्यों नहीं बना। ठीक है, तो इसको मैं एनालिसिस करूँगा इसका थोड़ी देर में।
ठीक है तो यही था आज की वीडियो में। आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस होते हैं। आप भी ऐसे ही प्रैक्टिस करते होंगे, ठीक है? मैं बस उसकी वीडियोस बना देता हूँ, <laughs> ठीक है? तो यही था आज की वीडियो में। अगर आपको भी इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें वीडियो को एंड लाइक करें। And thank you for watching this video. Thank you.